हर हर महादेव, स्वागत है आपका फिर से मेंस के बाद में। मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मेंस जैसे ही ख़त्म होगा मैं आपसे फिर मिलूँगी, लेकिन पेपर में कुछ ऐसा हुआ कि मेरा माइंड इस हालत में बिल्कुल नहीं था, ना ही मैं कि मैं आपसे मिल पाऊँ इतना जल्दी, तो मुझे थोड़ा टाइम चाहिए था। आ, बहुत ही टाइम से आप मेरे से जुड़े हुए, स्पेशली ट्वेंटी फाइव डेज़ के Target स्टडी ब्लॉग के साथ में। तो मैंने बहुत ही रिग्रेसली तैयारी की थी मेंस की और अच्छे से पढ़ाई भी की थी। ये जो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ ये लास्ट ईयर का मेरा अटैम्प्ट है जब मेंस का पेपर आने वाला था, और मैंने अपना हर दिन का टाइम टेबल रूटीन सेट कर रखा था कि मुझे क्या क्या चीज़ें प्रिपेयर करनी है। साथ में मैंने ए ओ वाला भी ऐड कर रखा था क्योंकि लास्ट ईयर मैं पेपर वन के लिए लिस्ट वन में भी क्वालिफाई हो गई थी। सेवन मार्च को मेरा एग्ज़ाम था और पेपर अच्छा हुआ था, लेकिन कुछ सिली मिस्टेक हो गई और कुछ नॉर्मलाइजेशन की वजह से जो मुझे चाहिए था वो मुझे नहीं मिल पाया था। इसके बाद मैंने फिर से पढ़ाई की शुरुआत की। टीयर वन में मेरा अच्छा स्कोर था, वन फिफ्टी थ्री मेरा रो स्कोर था, और बाद में मेंस के लिए मैंने एक दिन का ब्रेक भी नहीं लिया, तुरंत ही पढ़ाई स्टार्ट कर दी थी और फिर ट्वेंटी फाइव डेज़ का Target स्टडी ब्लॉक सेट किया। पेपर वाले दिन भी सब कुछ अच्छा था, मैं बहुत ही अच्छे मन से गई थी और पहला पेपर ठीक हुआ। मैथ्स तो यार सबका ही था, तो मेरा माइंड था कि अगर मेरा ख़राब हो रहा है तो सबका ही ख़राब हो रहा होगा, तो मैंने पाँच क्वेश्चन तो अटैम्प्ट ही नहीं किए थे। बाकी ओवरऑल ओके था। सब चीज़ें मैंने बीच में सात दिन जब मैं आपसे नहीं मिल पाई थी Target स्टडी ब्लॉक के बाद मैंने रिवाइज़ किया, लेकिन फिर भी बहुत बड़ी सिली मिस्टेक मुझसे हुई है। टाइपिंग की स्पीड मेरी अच्छी है, लेकिन उस दिन चार मिनट पहले मेरी टाइपिंग हो चुकी थी और उसके बाद मैं रिवाइज़ करने के लिए जब दोबारा गई हूँ, उसको चेक किया है, तो मैंने देखा कि मेरी एक लाइन ही स्किप हो रखी है। और उस पॉइंट पर क्योंकि पहले कभी ऐसा हुआ नहीं था तो मुझे बिल्कुल ही रिएक्ट करना नहीं आया कि क्या करना है, पर मैंने टाइपिंग स्टार्ट की और मेरे सेवेंटी फोर की डिप्रेशंस कम रह गई, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव परसेंट मेरी फ्लैट मिस्टेक है। अब हर दिन ऐसा है कि मैं इतनी एंग्शियस रहती हूँ और पूरा टाइम इतना बिज़ी होने के बाद भी मुझे थॉट आता रहता है कि यार क्या होगा क्या हो गया। उसी टाइम की तरह जब यू एफ एम इंट्रोड्यूस हुआ था और हर बच्चा परेशान था कि यू एफ एम का केस ना लग जाए या कोई दिक्कत ना हो जाए। अब ऐसा है कि जब तक रिज़ल्ट नहीं आ जाएगा मैं कुछ भी नहीं कह सकती हूँ या कुछ भी बता नहीं सकती हूँ आप लोगों को कि कैसा हुआ है, लेकिन फिर भी मैं आपसे अपने नंबर ज़रूर शेयर कर दूँगी कि मेरे मार्क्स कितने बन रहे हैं। तो मेरे जो ओवरऑल मार्क्स हैं वो थ्री ट्वेंटी सिक्स बन रहे हैं, लेकिन एक जीके का क्वेश्चन जो कि रॉन्ग है और बाकी कुछ क्वेश्चंस गलत हैं। रीजनिंग के एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन गलत है और जीके के शायद तीन क्वेश्चन गलत हैं, तो वो तो सबको ही नंबर मिल जाएंगे। लेकिन आ, मेरा थ्री ट्वेंटी सिक्स है और फोर्टी वन मेरे कंप्यूटर में आ गए हैं। बाकी टाइपिंग वाला मैं बिल्कुल नहीं जानती हूँ कि क्या होगा क्या नहीं होगा, पता नहीं मुझसे कैसे मिस्टेक हुई, मैं बिल्कुल प्रोसेस नहीं कर पा रही। उस मोमेंट पे मैं ना तो रो सकती थी ना मैं कुछ कर सकती थी, आंखें मेरी बिल्कुल लाल हो गई थी और आंसू आने को हो रहे थे, मन मेरा इतना भारी हो रहा था। अब हर रोज़ बस मैं प्रे कर रही हूँ कि बस मेरी मिस्टेक पाँच परसेंट के अंडर रहे और सब कुछ सही हो जाए। अगर आप में से कोई भी ऐसा पर्सन है जिसको पता है कि यार इतने की डिप्रेशन कम हुए थे और हमारा सही हो गया, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना ताकि मुझे थोड़ा तसल्ली मिले और अच्छा लगे। हर हर महादेव।